नमस्ते। तो आज हम रीडिंग करते हैं agle 3 ghanto mein kya कुछ हो सकता है इस रिश्ते में, ठीक है। agle 3 घंटों की एनर्जी हम चेक करने वाले हैं। आपको क्या करना है, पूरा फोकस लगा देना है अपने पार्टनर के ऊपर ताकि आपको एनर्जी मिल सके, ठीक है। और एक लाइक चिपका दो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। गाइस, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आने वाले 3 घंटों के अंदर ये पर्सन किसी से बहुत डिस्कस कर सकता है इस रिश्ते को लेकर, और बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी है कि वो उनके परिवार के साथ में भी बात करे आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। या तो ऐसे भी हो सकता है कि या तो आपके परिवार में अगर शादी की बात चल रही हो तो इस इंसान को डर लगे कि यार उसके घर वाले मानेंगे नहीं मानेंगे, पता नहीं क्या कुछ होगा। कुछ शादी की बात भी यहाँ पर आ सकती है। agle 3 घंटों में कुछ ऐसी एनर्जी है कि शादी को लेकर या, या तो आपके घर में बात छिड़ सकती है या तो इनके घर में, ओके। अ, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि या तो इस इंसान ने किसी फ्रेंड के थ्रू आपको ऑलरेडी मैसेज कर दिया है कि वो इंसान आप में बहुत इंटरेस्टेड अभी भी है, या तो agle 3 घंटों के अंदर ये इंसान आप तक कोई ऐसा मैसेज किसी के थ्रू सेंड कर सकता है, किसी के साथ डिस्कस करेगा इंसान कि वो इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहता है, उसको आप में आज भी इंटरेस्ट है, वो आज भी आपसे प्यार करता है और आज भी उसको इस प्यार में आगे बढ़ना है। मुझे यहाँ पर बहुत ऐसे लोग दिखाई दे रहे हैं कि जो मे बी 1.5 महीने से या 3 महीने से बातचीत नहीं हो रही है आप दोनों के बीच में, ठीक है, ओके। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि आप दोनों के बीच में फिजिकल रिलेशन रहे हैं, ठीक है, और अब इस इंसान को ऐसा लगता है कि उसकी जिम्मेदारी है कि वो आपका साथ ना छोड़े, लेकिन उसने ऑलरेडी आपका साथ छोड़ दिया है। अब जाके उसकी आंखें खुल रही है कि मैंने जो किया गलत किया, मैंने उसका साथ नहीं छोड़ना चाहिए। नंबर 7 बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर, यल से भी उनका नाम शुरू हो सकता है, सी हो सकता है, वी हो सकता है। यहाँ पर बना है यम, यन बना है। ये इंसान बहुत प्यार करता है आपसे, इसमें कोई डाउट नहीं। agle 3 घंटों के अंदर इस इंसान के दिमाग में बहुत सारे सवाल आने वाले हैं जिसके जवाब सिर्फ आपके पास हैं। वो कोई भी सवाल हो सकते हैं। बहुत ओवर थिंकिंग करने वाला है ये इंसान। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं, दिल बना है गाइस यहाँ पर दिल, आप दोनों भी एक दूसरे के दिल में रहते हो। आप दोनों के बीच में जो दूरी आई है, बहुत चांसेस है कि गलतफहमी का शिकार आप दोनों भी हो चुके हो। ना इस इंसान ने आपको समझा, ना आपने इस इंसान को समझा। दोनों के दिल में जब दोनों भी रहते हो तो इतनी जो शिकायतें हैं ये, ये कुछ मायने नहीं रखती। जब प्यार गहरा हो, जब प्यार सच्चा हो, तो ये शिकायतें, ये गलतफहमियां कोई मायने नहीं रखती। एक ना एक दिन ये गलतफहमियां मिटने वाली हैं। ये जो एक दूसरे से आपको जो शिकायतें हैं वो मिटने वाली है और आप दोनों एक होने वाले हो, ठीक है। कोई दुविधा परिस्थिति हो सकती है, बहुत ज़्यादा चांसेस है।
agle 3 ghanton में इंसान इधर जाओ कि उधर जाए, ऐसे किसी सोच में, ऐसे, ऐसे किसी सोच में हो सकता है। यू, यू फॉर अम्ब्रेला यहाँ पर बना है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए, बहुत लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि इस इंसान का जो परिवार है वो शादी के लिए मानता नहीं है, या इनके परिवार में लव मैरिज वगैरह चलता नहीं है, ऐसे बहुत ज़्यादा एनर्जी है। ये इंसान छुप छुप के आपको देख सकते हैं। अगर आप पास में रहते हो तो आप ये महसूस करोगे कि इंसान आपके ऊपर नज़र रख रहा है, छुप छुप के आपको देख रहा है। अगर आप एक दूसरे के दूर रहते हो, लॉन्ग डिस्टेंस में अगर हो, तो हो सकता है कि ये इंसान ऑनलाइन आपके ऊपर इतनी ज़्यादा नज़र रखे कि आप कहाँ हो, क्या कर रहे हो, किसके साथ हो, क्या हो, सब कुछ जानने की कोशिश करेगा। आपकी इन्फॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश ये इंसान अगले घंटों में करने वाला है, किसी दोस्त के थ्रू, या तो आपके किसी दोस्त के थ्रू, या खुद के किसी दोस्त के थ्रू आप तक मैसेज सेंड करने की भी कोशिश कर सकता है और आपकी इन्फॉर्मेशन गैदर करने की भी कोशिश कर सकता है। अट्रैक्शन तो रहेगा, डेफिनेटली रहेगा। निगेटिव थॉट्स ज़्यादा रह सकते हैं आपके पर्सन। कुछ लोगों के लिए मैं बता दूं कि ये इंसान जो पास्ट में आपने इस इंसान के ऊपर अगर कोई ब्लेम किया है, अगर कुछ गलतफहमियां हुई है, तो ये इंसान अचानक आपसे बात कर सकता है, अचानक, ठीक है। और वो मतलब जो पिछली बातें हैं उनको निकालेगा कि तुमने ऐसा क्यों बोला था, तुमने मुझे ये क्यों बोला, वो क्यों बोला, मतलब अचानक धमाका भी हो सकता है। कुछ लोगों के लिए सडनली, सडनली इस इंसान का कॉल आएगा और ये झगड़ा करना शुरू कर देगा कि तुमने यू, ये क्यों किया, तुमने वो क्यों किया, कुछ भी, कुछ भी बात को निकाल कर इंसान झगड़ा करना शुरू कर सकता है और ये अचानक हो सकता है। मतलब सोचा ना समझा, अचानक से उसका कॉल आए और उसने आपको ब्लेम करना शुरू कर दिया, झगड़ा करना शुरू कर दिया। मतलब आपको समझ में नहीं आएगा कि अब मुझे बोलना क्या चाहिए, मैं क्या बोलूँ इसको। आपके पर्सन का क्या है कि ये पल में कुछ और सोचना शुरू कर देते हैं तो दूसरे ही पल में इसके सारे जो विचार है वो बदल जाते हैं। ये इंसान कभी भी किसी भी डिसीजन पर कायम नहीं रहता है। अब जैसे कि मैंने बोला कि agle kuch ghanton में कुछ धमाका हो सकता है, अचानक इसका कॉल आ सकता है, अचानक झगड़ा कर सकता है और दूसरे ही पल में ये सॉरी भी बोल सकता है। मतलब ऐसी एनर्जी है यहाँ पर कि एक पल में झगड़ा करे, दूसरे पल में आपको सॉरी बोले कि यार सॉरी यार, मुझे बहुत गुस्सा आ गया था तुम पे, तुम्हारे ऊपर, और तुमने ये किया था, तुमने वो किया था, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था, फिर मैंने कॉल कर दिया। और फिर सॉरी भी बोलेगा कि ठीक है, मैं गुस्से में जो बोला उसके लिए सॉरी है। तो ऐसी हालत इस इंसान की है। पता है ये इंसान ना खुद समझ नहीं पाता कि इसको करना क्या है, ये इंसान अच्छा क्या है, उसके लिए बुरा क्या है, उसके लिए समझ नहीं पाता। कभी-कभी तो इसने अच्छे लोगों को बुरा समझा और बुरे लोगों को अच्छा। अगर आपके खिलाफ कोई इस इंसान के कान भर रहा था तो इसने उस इंसान को अच्छा समझा और आपको बुरा समझा।
ऐसा बहुत बार हुआ है कि किसी ने इसको गलत बताया है इस रिश्ते को लेकर कि तुम क्यों उसके पीछे भाग रहे हो, तुम तो कोई भी अच्छा मिल सकता है, ऐसा है वैसा है। अगर ऐसा कुछ रहा है तो इस इंसान ने दूसरों के ऊपर भरोसा भी कर दिया, मे बी ट्राई भी किया हो कि कोई अच्छा मिल जाए, लेकिन सब फेल रहा है। आपके प्यार के सामने सब कुछ फेल है। saccha pyaar उसके सामने कुछ भी नहीं टिक सकता और इसको पता है कि आप उससे saccha pyaar करते हो। और जब उसको एहसास हुआ कि इसके सामने सब फेल है, इसकी ब्यूटी के सामने, इसके प्यार के सामने सब फेल है, तब अब ये इंसान घुटनों पर आ चुका है। और अगले कुछ घंटों में ये इंसान बोल भी सकता है ये बात कि यार मैंने तुम्हारे ऊपर शक किया, मैंने जो गलतफहमी की उसके लिए सॉरी है। पहले तो झगड़ा करने के मूड में आएंगे, झगड़ा करेंगे और फिर उसके ऊपर सॉरी भी बोलेंगे। मतलब आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे कि इसको माफ़ करना भी है या नहीं करना है, क्योंकि पल में कुछ और बोलेगा तो पल में कुछ और बोलेगा। वाई बना है यहाँ पर वाई, ठीक है। कुछ लोगों के लिए टी वाई अक्षर हो सकता है उनका नाम। ओ बना है, ठीक है। और यहाँ पर है यफ, यफ अक्षर भी हो सकता है, सी अक्षर हो सकता है, ई अक्षर हो सकता है, एच हो सकता है, ठीक है, वी हो सकता है। नंबर सेवन जैसे कि मैंने पहले बताया, जे, जे अक्षर हो सकता है। और, और कौन सा अल्फ़ाबेट बनता है देखते हूँ। यस, यस अक्षर हो सकता है। ओके, के, के फॉर किंग, के अक्षर हो सकता है। तो इस इंसान को एक बात समझ में नहीं आती है कि वो खुद ही इस रिश्ते को बना सकता है, वो खुद ही इस रिश्ते को बिगाड़ भी सकता है। आप तो इससे प्यार करते हो, आप तो इस इंसान को माफ़ भी कर दोगे, लेकिन अगर बार बार ये इंसान ऐसी ही गलत हरकतें करता रहेगा तो आप भी कितनी बार माफ़ करोगे, ठीक है। अट्रैक्शन इतना गजब का रहेगा इस इंसान को अगले कुछ घंटों में, बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्शन रहेगा। और जो ये इंसान अपने आप के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाएगा, जो ये इंसान अपने फीलिंग्स के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाएगा, तो तड़पेगा, बहुत ज़्यादा तड़पेगा और गुस्सा भी हो सकता है, अपने आप के ऊपर गुस्सा हो सकता है। अगर परिवार इनकार करता है तो परिवार के ऊपर गुस्सा हो सकता है, अपने आसपास कोई बैठा है तो उसके ऊपर नाराज़ हो सकता है, किसी ना किसी के ऊपर गुस्सा निकाल सकता है और बहुत चांसेस है कि आपके ऊपर भी गुस्सा निकाल सकता है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपके पर्सन आपके ऊपर भी agle kuch ghanton में गुस्सा निकाल सकते हैं, हर्ट कर सकते हैं आपको। आपके पर्सन इतने ज़्यादा सपने देखते हैं आपके लिए और अगले कुछ घंटों में भी, मतलब इस इंसान के आंखों के सामने से आप हटते नहीं हो। agle 3 ghanton में भी ये इंसान आपके सपने देखेगा, आपके लिए बहुत कुछ इमेजिन करेगा, विजुअलाइज करेगा, शादी की बात सोचेगा, ठीक है। और बहुत चांसेस ये भी है कि इंसान पैसों को लेकर कुछ चर्चा कर सकता है, किसी और के साथ कर सकता है या तो आपके साथ कर सकता है, कोई जॉब को लेकर, फाइनेंस को लेकर, बिजनेस को लेकर कोई ऐसी चर्चा कर सकता है। पैसा, पेंटाकल्स यहाँ पर बने हैं। या ये इंसान ऐसा बोल सकता है कि शादी तो करनी है आपसे लेकिन फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, ऐसा भी बोल सकता है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं, अगर आप एक लड़की है तो आपकी आईब्रोज बहुत ब्यूटीफुल हो सकती है, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत आईब्रोज, आंखें बहुत ब्यूटीफुल हो सकती है आपकी। ये इंसान आपकी आंखों में डूबने की चाहत रखता है। इस इंसान को भी आपकी आंखें बहुत खूबसूरत लगती हैं। इस इंसान के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन आ सकता है गाइस, ठीक है। इन दो तीन दिन में बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन agle kuch ghante की एनर्जी जो हम देख रहे हैं, कुछ ऐसा हो सकता है जो आपने सोचा भी नहीं होगा। कुछ ऐसा अचानक कॉल मैसेज आना, इस इंसान का गुस्सा करना, नाराज़ होना, ऊपर आपको ही ब्लेम करना, ऊपर से सॉरी भी बोलना, मतलब गजब। कभी सॉरी तो कभी गुस्सा, कभी नाराज़गी तो कभी आपके ऊपर pyaar, ऐसे कुछ agle 3 ghanton में होने वाला है। agle 3 ghante क्या कुछ एनर्जी आती है देखते हैं। फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर, देखते हैं। सबसे पहले मैंने बोला था ना, ये इंसान परिवार से चर्चा कर सकता है, परिवार से बात कर सकता है आपको लेकर, इस शादी को लेकर, या वो बता सकता है कि उसका परिवार तैयार नहीं है शादी के लिए। ये एक रीज़न बता सकता है। कमिटमेंट अगर आप मांग रहे हो तो कोई रीज़न होना चाहिए उसके पास। टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, जैसे कि मैंने कैंडल वैक्स में भी आपको बोला कि फाइनेंस को लेकर कुछ चर्चा हो सकती है, जॉब को लेकर, करियर को लेकर, पैसों को लेकर कुछ ना कुछ ऐसा चर्चा ये किसी ना किसी के साथ करेगा कि यार मुझे उस रिश्ते में आगे तो बढ़ना है लेकिन पैसों की दिक्कत है, शादी कैसे करूँगा, घर वाले नहीं मानते हैं, घर वाले बोलते कि तू खुद तो कमा ले पहले। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर है agle 3 ghanton में। राशि है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। और ये इंसान, एक बात बता दूं मैं कि इंसान घर वालों के साथ होकर भी, ठीक है, घर वालों के साथ होकर भी अकेला फील करेगा, या कहीं पर भी ये बैठा हो, ठीक है, किसी के भी साथ बैठा हो agle 3 ghanton के अंदर, वो अपने आप को बहुत अकेला फील करेगा। उसको ऐसा लगेगा कि आपके अलावा उसका इस दुनिया में जैसे कोई है ही नहीं। जब वो आपके साथ रहता है तो ही खुश रह पाता है, और जब आप इसके साथ नहीं होते तो वो खुश नहीं रह पाता है। ऐसी एनर्जी आपके पर्सन की है। द हर्मिट, अपने गलतियों पर सोचना, रिवर्स आया था, अपने गलतियों पर सोचना इस इंसान को मुश्किल हो जाता है। और agle 3 ghanton में भी इस इंसान को गलतियां दिखाई तो देगी, लेकिन उस इंसान को, लेकिन वो इंसान समझ नहीं पाएगा कि उसको क्या करना चाहिए, क्या डिसीजन लेना चाहिए, और खुद की गलती वो मानेगा भी नहीं, ठीक है। ओके, टेन ऑफ कप्स, वापस वही एनर्जी, शादी को लेकर कुछ बात हो सकती है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि इंसान आपको कमिटमेंट दे सकता है, बहुत कम लोग यहाँ पर ऐसे हैं। टेन ऑफ कप्स की जो एनर्जी है, ये इंसान खुद कंप्लेशन चाहता है इस रिश्ते में, ये इंसान खुद आपसे शादी करना चाहता है। टेन ऑफ कप्स और टेन ऑफ पेंटाकल्स, ये दोनों कार्ड शादी के हैं, ठीक है। ये इंसान बहुत सपने देखता है शादी को लेकर और agle 3 ghanto में बहुत इमेजिन विजुअलाइज करेंगे और कुछ लोगों के लिए इंसान आपको कमिटमेंट भी दे सकता है। ये बहुत ही खूबसूरत एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है टेन ऑफ कप्स। इस रिश्ते में कंप्लेशन आ सकता है, आप दोनों की बात हो सकती है और इमोशंस गहरे हो जाएंगे इस इंसान के। डेथ एक न्यू बिगिनिंग, कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे भी है कि agle kuch ghanto में रियूनियन हो सकता है। डेथ की जो एनर्जी है एक नई शुरुआत भी हो सकती है। बहुत कम लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि आपके पर्सन ना कि सिर्फ आपको कमिटमेंट देंगे तो इस रिश्ते में आगे बढ़ेंगे। अ, अगर नो कांटेक्ट में आप हो तो कांटेक्ट में आ सकते हो। डेथ की एनर्जी है, अंधेरा खत्म हो सकता है। इस रिश्ते में जो अंधेरा आ चुका है, जो, जो जुदाई है आप दोनों के बीच में, जो तन्हाई है, ये मिट सकती है, ठीक है। बातचीत होने के ज़्यादा मुझे यहाँ पर, अ, चांसेस दिखाई दे रहे कि कॉल हो सकता है, मैसेज हो सकता है, बात हो सकती है, ठीक है। और यहाँ पर है क्वीन ऑफ पेंटाकल्स, लेकिन वो बहुत ऐसा भी हो सकता है कि पैसों की वजह से खुद को रोक ले। कमिटमेंट अगर वो इंसान दे रहा तो मतलब थोड़ी हिचकिचाहट उसके अंदर हो सकती है कि यार मैं इसको कमिटमेंट तो दे तो रहा हूँ, अगर देंगे तो दे तो रहा हूँ, लेकिन क्या फाइनेंशियल प्रॉब्लम है इसके लाइफ में, या वो कोई गिफ्ट देने का सोचे लेकिन ना दे पाए, या वो इंसान आपके लिए कोई गिफ्ट खरीदे लेकिन वो आप तक ना पहुंचा पाए। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर है। कुछ देना चाहता है लेकिन वो रुक जाएगा, ऐसा, ठीक है। अ, राशि टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। और क्या है, किंग ऑफ पेंटाकल्स की जो एनर्जी है, स्टेबिलिटी लेकर आना चाहते हैं इस रिश्ते में। और agle 3 घंटों के अंदर बहुत लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि इंसान आपको एक वादा करे कि मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा, चाहे जो भी हो जाए, चाहे परिवार ना माने, चाहे समाज ना माने, चाहे तुम्हारा परिवार ना माने, मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। ये बहुत ही स्ट्रांग स्ट्रांग एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है कि ये इंसान इस रिश्ते में स्टेबिलिटी देना चाहता है आपको, और वो इस तरह से आपको प्रॉमिस भी कर सकता है कि मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। ओके, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है गाइस। और क्या है, किंग और क्वीन दोनों कार्ड यहाँ पर आ चुके हैं। देखो फोर ऑफ वॉन्ड्स गाइस, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी है कि शादी को लेकर बहुत ऑब्स्टिकल्स तो है। ये इंसान आपको बोलेगा कि मैं तुम्हें कमिटमेंट भी देना चाहता हूँ, शादी की बात भी करना चाहता हूँ, मैं इस रिश्ते में स्टेबिलिटी भी लेकर आना चाहता हूँ, लेकिन हमारी शादी अगर होगी तो उसमें बहुत ज़्यादा रुकावटों का सामना तुम्हें करना पड़ेगा। अगर परिवार इनकार करता है, अगर तुम्हारा जो कुछ भी, आपका परिवार या इनका परिवार, कोई तो इस शादी के खिलाफ है, और वो इंसान आपको बोल सकते कि फिर तुम्हें रेडी रहना है, जो रुकावटें आएंगी, जो ऑब्स्टिकल्स आएंगे, जो मुसीबत का सामना तुम्हें करना पड़ेगा, उसके लिए तुम्हें रेडी रहना है। फिर एक तरह से वो आपको अलर्ट कर सकते कि अगर अगर हमारी शादी होती है तो इसमें इतने ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं, तो ये शादी मुश्किल है, लेकिन कि मैं अपनी तरह से पूरी कोशिश हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा इस शादी के लिए। तो ये बहुत पावरफुल एनर्जी यहाँ पर आई है। लेकिन इस इंसान को खुद भी एक डर सा है कि ये शादी नहीं हो पाएगी, जबकि वो खुद करना चाहते हैं आपके साथ शादी। और बॉटम में है द मैजिशियन. agle kuch ghanton में इंसान इस कदर आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश करेगा, उसको ऐसा लगेगा कि यार जादू हो जाना चाहिए। और कुछ लोगों के लिए मैं बता दूं कि जो मैजिशियन का कार्ड है, अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो इस इंसान की तरफ से कॉल, मैसेज, जो कुछ भी मैनिफेस्ट कर रहे हो तो ये मैनिफेस्ट हो रहा है। देखो वर्क हो रहा है, द मैजिशियन, जादू हो जाएगा। अचानक से आपको कॉल आएगा, मैसेज आएगा और आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे थे वो पूरा हो जाएगा। मैजिशियन की एनर्जी क्या बता रही है कि इंसान हमेशा ही दिमाग से ही चलता रहा, इसने कभी दिल की नहीं सुनी, लेकिन अब इसको लगता है कि अगर वो दिल की नहीं सुनेगा तो वो आपको खो देगा। वो खुद भी तो आपसे शादी करना चाहता है ना, तो उसको डर लगता है कि अगर वो दिल की नहीं सुनेगा तो आपको खो सकता है। ओके, अब देखते हैं क्या आता है, गाइडेंस क्या आती है आपके लिए। यहाँ पर ट्रुथ, गाइस कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आप कोई सच्चाई ऐसी है जिसे जानने की आपको कोशिश करनी चाहिए, ठीक है। ऐसा कोई सच जो आपके सामने आना ज़रूरी है, और मे बी आप कुछ लोग तो ऐसे कि जानबूझकर उस बात को इग्नोर कर रहे हो। ट्रुथ यहाँ पर आया है, आपको आसपास देखना है कि आपके आसपास चल क्या रहा है, ठीक है, और आपको क्या जानने की आवश्यकता है। एंजल की ब्लेसिंग आपके ऊपर है, ठीक है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई आपका बाल बाका नहीं कर सकता, कोई आपका बुरा नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी अलर्ट रहना आपका काम है, ठीक है। आपको यहाँ पर बहुत लोग ऐसे कि किसी बहुत ही पेनफुल सिचुएशन से आप गुजर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा टेंशन से आप गुजर रहे हो और आपके साथ जस्टिस होगा। जो भी लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि जिनके साथ इनजस्टिस हुआ है, आपको यूनिवर्स बताना चाहते हैं कि आपके साथ जस्टिस ज़रूर होगा। ये भगवान की जिम्मेदारी है आपको जस्टिस देना, क्योंकि आपने कभी किसी का बुरा नहीं किया तो आपके साथ भी बुरा नहीं होगा। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपकी ज़िंदगी में कनेक्शंस बनने वाले हैं, नए नए फ्रेंड्स आने वाले हैं, नई मुलाकात होने वाली है और जिनके भी साथ आपके कनेक्शंस बनेंगे वो लोग आपके लिए हेल्प करेंगे, ठीक है, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए। कम्युनिकेशन, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आप दिल की बात दिल में ही रखते हो, कम्युनिकेशन ठीक से कर नहीं पाते हो, तो आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल पर काम करना ज़रूरी है। और कुछ लोगों के लिए मैसेज बता दूं मैं कि इस इंसान की तरफ से कम्युनिकेशन रिसीव होगा agle 3 ghanton में। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है, agle 3 ghanton में इस इंसान का कॉल मैसेज रिसीव हो सकता है।
कंफर्ट जोन से बाहर निकलना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो गया है। मे बी यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि चाहते तो बहुत कुछ हो करना अपनी ज़िंदगी में, लेकिन अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए तैयार ही नहीं हो, डरते हो। जब आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलोगे तब आपके लाइफ में हार्मनी आएगी। ये आपको एंजल यूनिवर्स बताना चाहते हैं। अपने कंफर्ट जोन में रहते रहोगे तो आप कितना कुछ हासिल कर सकते हो ज़िंदगी में, आपको कभी पता ही नहीं चलेगा। तो कोशिश करो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की, और वो फिर सारी हार्मनी आपकी तरफ आएगी जो आप चाहते हो। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।